नमस्कार मित्रों, मैं Jitendra Singh Charan एक बार फिर से आपका अपेक्स क्लासेस के यूट्यूब चैनल पर हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मित्रों, अपन बात कर रहे थे भारतीय संविधान के बारे में और अपन टॉपिक जो पिछले वीडियो में पढ़ रहे थे वो संविधान निर्माण की बात कर रहे थे। और संविधान निर्माण के दौरान कल मैंने दो बातें आपके सामने रखी थी और वो ये थी कि संविधान निर्माण के दौरान जो अपन ने संविधान सभा का गठन पढ़ा था, उस संविधान सभा का पहला जो अधिवेशन आयोजित हुआ था वो किया गया था मित्रों 9 दिसंबर 1946 को। फिर दूसरी जो बैठक का आयोजन हुआ था वो हुआ था मित्रों 11 दिसंबर 1946 को। लेकिन 11 दिसंबर 1946 को एक ही काम पर अपन ने चर्चा की थी कि 11 दिसंबर 1946 को संविधान सभा के सदस्यों ने सर्वसम्मति से बहुमत के आधार पर डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को संविधान सभा का अध्यक्ष चुना था। 11 दिसंबर को डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद स्थायी अध्यक्ष बना दिए जाते हैं। अध्यक्ष की चर्चा अपन ने कर ली थी पिछले वीडियो में। फिर अपन ने पढ़ा था कि संविधान सभा के उपाध्यक्ष दो नाम मैंने आपको पिछले वीडियो में बताए थे, एच सी मुखर्जी जो ज्यादातर आज तक कंपटीशन एग्जाम में पूछा गया है, लेकिन उसी के साथ साथ एक और नाम पर मैंने आपके सामने चर्चा की थी कि उपाध्यक्ष एक नहीं उपाध्यक्ष दो थे, और दूसरा उपाध्यक्ष मित्रों टी टी कृष्णा माचारी, जिस पर भी अपन ने चर्चा की थी। फिर दो बातें मैंने आपके सामने और रखी थी और वो थी ये मित्रों कि संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार कौन था। तो संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार जो था वो था मित्रों बी एन राव। संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार जो था मित्रों वो था आपके बी एन राव, बनिंगम नरसिंहमन राव। अब देखिएगा ये संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार तो था ही था, लेकिन इसके साथ साथ एक और मैंने कल आपको बात बताई थी, वो ये बताई थी कि भारतीय संविधान का जो प्रारूप तैयार किया था वो किसने किया था, तो वो भी बी एन राव ने किया था। दोनों ही बातों में आपका आंसर बी एन राव ही होगा। यानी संविधान सभा का संवैधानिक सलाहकार पूछे तो भी आपको नाम बी एन राव ही बताना है, और आपको पूछ ले कि भारतीय संविधान का प्रारूप ढांचा किसने तैयार किया था, तो वो भी मित्रों बी एन राव ने किया था। लेकिन यहां पर कंट्रोवर्सी कंफ्यूजन ये उत्पन्न होता है कि कई बार उस सवाल में ऑप्शन वो पेपर सेटर अंबेडकर भी डाल देता है, तो ज्यादातर विद्यार्थी अंबेडकर कर देते हैं प्रारूप शब्द आते ही। लेकिन मैंने कल भी आपके सामने दो बातें रखी, आज वापस बता रहा हूं आपको कि भारतीय संविधान का प्रारूप किसने तैयार किया, बी एन राव ने। लेकिन एक बात कल और बताई थी जिसकी विस्तृत चर्चा आज मैं आपके सामने यहीं पर कर लेता हूं कि आपको प्रश्न अगर यह पूछ ले कि प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन, प्रारूप किसने तैयार किया? तो बी एन राव ने। लेकिन प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन? तो मित्रों आपको बताना है डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। प्रारूप समिति का अध्यक्ष पूछ ले तो डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और प्रारूप किसने तैयार किया था? बी एन राव ने। यानी कि एक पिछले वीडियो में मैंने आपके सामने चर्चा की थी कि डॉक्टर भीमराव अंबेडकर जो पहली बार संविधान सभा का चुनाव लड़े थे वो हार गए थे, लेकिन बाद में लीग की मेहरबानी से वो शामिल हुए थे आपके बंगाल से। तो इसका मतलब वो हारे थे और जीता था कांग्रेस वाला। तो इसका मतलब अंबेडकर के नेतृत्व में पहले संविधान बनाने का कोई प्लान नहीं था। तो भारतीय संविधान का जो ढांचा है वो बी एन राव ने तैयार कर लिया था। लेकिन आपको एक बात मैंने पहले वाले वीडियो में बताई, वो भी अच्छे से मालूम होगी कि अपने भारत के विभाजन के बाद जब माउंटबेटन योजना की सिफारिश पर भारतीय संविधान सभा का पुनर्गठन किया गया तो पुनर्गठन में अंबेडकर को बॉम्बे से शामिल किया गया था और बॉम्बे की सीट पर जीता हुआ प्रत्याशी था एम आर जयकर, जो था मित्रों कांग्रेस का। और कांग्रेस वालों ने एम आर जयकर से त्यागपत्र लेकर अंबेडकर को शामिल किया था। इसका मतलब अंबेडकर बाद में कांग्रेस की मेहरबानी से संविधान सभा में शामिल हुआ था। तो जैसे ही अंबेडकर संविधान सभा में शामिल हुआ तो वही जो प्रारूप तैयार किया था किसने? बी एन राव ने, उसी प्रारूप पर 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को, 29 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को एक समिति का गठन किया गया जिसका नाम आप पढ़ रहे हो प्रारूप समिति। कौन सी समिति मित्रों? प्रारूप समिति। और इस प्रारूप समिति का अध्यक्ष बनाया गया था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को। कल मैंने आपके सामने चर्चा की कि इस प्रारूप समिति का सवाल बहुत ज्यादा पूछा जाता है। अब तक तो जो छोटे एग्जाम होते हैं उनमें तो ज्यादातर एक ही सवाल बार बार रिपीट हो रहा है, है ना, और वो प्रश्न कौन सा है? प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन। लेकिन जैसे जैसे अपन आगे बढ़ते हैं, है ना, ऊपरी स्तर के कंपटीशन के एग्जाम में जब सवाल प्रारूप समिति का पूछा जाता है तो सवाल में थोड़ा सा चेंजेस कर दिया जाता है और वो प्रश्न यहां पर दो तरीके से और आपने सामने रखता है। ज्यादातर आपने एक और प्रारूप समिति का सवाल पढ़ा होगा कि निम्नलिखित में से कौन प्रारूप समिति में शामिल नहीं था। एक तो सवाल पूछा जाता है निम्नलिखित में से कौन प्रारूप समिति में शामिल नहीं था, और एक प्रश्न आपसे और पूछा जाता है कि प्रारूप समिति में एकमात्र कांग्रेसी सदस्य कौन था। तो मित्रों इन सारे सवालों का जवाब देने के लिए आपको पूर्ण रूप से प्रारूप समिति पढ़नी पड़ेगी। पहली बात आपके समझ में आ चुकी होगी कि प्रारूप समिति का गठन किया गया, वो किया गया 29 अगस्त उन्नीस को, है ना। और इसका अध्यक्ष था वो था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और आपको सवाल ये पूछ ले कि इस प्रारूप समिति में टोटल कितने लोग थे? सात। कुल कितने लोग थे? सात। एक अध्यक्ष और छह सदस्य। अध्यक्ष कौन? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। अब मैंने कहा दूसरा सवाल आपसे ज्यादातर क्या पूछा जाता है, कौन शामिल नहीं था? तो इस सवाल का मित्रों आंसर देने के लिए आपको समिति के सारे मेंबर का पता होना चाहिए। मेंबर मैं आपको बता देता हूं, नंबर एक इस समिति का मेंबर था एन गोपाल स्वामी आयंगर। एन गोपाल स्वामी आयंगर इस समिति का एक सदस्य था। नंबर दूसरा मेंबर था वो था आपके अल्लादी, अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर। कौन था मित्रों? अल्लादी कृष्णा स्वामी अय्यर। नंबर तीसरा जो मेंबर था वो था मित्रों आपके मोहम्मद सादुल्ला। नंबर तीसरा जो सदस्य था इस समिति का वो था मित्रों आपके मोहम्मद सादुल्ला। नंबर चौथा जो प्रारूप समिति का मेंबर था वो था मित्रों के एम मुंशी। ध्यान रखिएगा, मैंने आपको एक सवाल अभी अभी पूछा कि आपको प्रश्न पूछ ले कि प्रारूप समिति में एकमात्र कांग्रेसी सदस्य कौन था, तो आप नाम बताना के एम मुंशी एकमात्र कांग्रेसी सदस्य था मित्रों। एकमात्र कांग्रेसी सदस्य था वो था आपके एम के एम मुंशी। अब के एम मुंशी एकमात्र प्रारूप समिति में कांग्रेसी सदस्य था, है ना। और नंबर नेक्स्ट अगली बात याद रखना वो ये है मित्रों कि आपको पूछ ले टोटल मैंने लोग बताए, वो बताए कितने, वो बताए आपको सात, जिसमें आपने अध्यक्ष पढ़ा डॉक्टर भीमराव अंबेडकर को, चार मेंबर। पांचवा जो सदस्य था वो था आपके बी एल मित्र। ध्यान रखिएगा यहां पर एक और कंफ्यूजन है, वो ये है कि बी एल मित्र जैसे ही प्रारंभ में इस समिति का सदस्य बना था, जब गठन किया उस समय बी एल मित्र था, लेकिन इसने अपने पद से दे दिया था मित्रों त्याग पत्र, तो इसकी जगह एक सदस्य शामिल हुआ था, उसका नाम आप याद रखना एन माधव राव। क्या नाम याद रखोगे मित्रों? एन माधव राव। और नंबर छठा और अंतिम इस समिति का मेंबर था वो था आपके डीपी खेतान। क्या नाम याद रखोगे मित्रों? डीपी खेतान। और डीपी खेतान जिसके बारे में भी दो बातें आपको याद रखनी है। पहली बात तो प्रारंभ में तो सदस्य आपके डीपी खेतान ही था, है ना। प्रारंभ में तो सदस्य कौन था? डीपी खेतान ही था। लेकिन बाद में हुआ क्या कि डीपी खेतान की पद पर रहते हुए हो जाती है मित्रों मृत्यु। क्या हो जाती है? मृत्यु। तो मृत्यु होने पर इसकी जगह शामिल किया गया था, वो किया गया था आपके टीटी कृष्णा माचारी को। इसकी जगह जो दूसरा सदस्य आता है वो कौन था शामिल? टीटी कृष्णामाचारी। तो ये सारी बातें आप प्रारूप समिति की याद रखोगे। दोनों बातें मैंने आपको बताई। आपको प्रश्न पूछ ले कि प्रारूप तैयार किसने किया? बी एन राव ने। और प्रारूप समिति का अध्यक्ष कौन? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। और अंबेडकर के साथ ही टोटल लोग पूछ ले तो सात। एकमात्र कांग्रेसी सदस्य पूछ ले तो के एम मुंशी। और कौन नहीं था तो आपके सामने सारे के सारे नाम लिखे हुए, इनको अच्छे से याद कर लेना। इनके अलावा जो भी आपको ऑप्शन दिखे वो नहीं था। ये सारी बातें आप प्रारूप समिति याद रखोगे। मित्रों, अपन बात कर रहे हैं भारतीय संविधान के निर्माण की, जिसमें दो बैठकों पर अपन ने चर्चा की, एक तो 9 दिसंबर और एक 11 दिसंबर। अब देखिएगा मित्रों, सबसे महत्वपूर्ण जो तीसरी बैठक होती है संविधान निर्माण के दौरान, उस बैठक का आयोजन किया गया था 13 दिसंबर 1946 को। संविधान निर्माण के दौरान 13 दिसंबर 1946 को संविधान सभा की तीसरी बैठक का आयोजन किया गया। इस दिन हुआ क्या कि इस दिन पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, किसके द्वारा मित्रों? पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा एक प्रस्ताव पेश किया गया जिसका नाम आप पढ़ते होंगे उद्देश्य प्रस्ताव। आपने कई बार पढ़ा होगा। इस प्रस्ताव का नाम रखा गया उद्देश्य प्रस्ताव। यह उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया था 13 दिसंबर 1946 को। किसके द्वारा? पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा। हाल ही में पिछली बार जब आपके राजस्थान में पीटीआई का एग्जाम हुआ तो आपको पीटीआई के एग्जाम में इन्हीं लाइनों में से सवाल पूछा जा चुका है। ये उद्देश्य प्रस्ताव रखा तो मित्रों गया था 13 दिसंबर 1946 को, लेकिन यहां से ज्यादातर जो प्रश्न पूछा जाता है वो क्या पूछा जाता है कि उद्देश्य प्रस्ताव पारित कब हुआ। रखा पूछ ले तो 13 दिसंबर, और ये उद्देश्य प्रस्ताव कई दिनों की अहम चर्चा के बाद 22 जनवरी 1947 को ये उद्देश्य प्रस्ताव क्या हो जाता है? पारित हो जाता है। 13 दिसंबर 1946 को पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा उद्देश्य प्रस्ताव पेश किया गया। इस उद्देश्य प्रस्ताव पर कई दिनों की चर्चा के बाद यह 22 जनवरी 1947 को क्या हो जाता है? पारित हो जाता है। और जैसे ही पारित होता है तो पारित होने के स्थिति में ही इस के उद्देश्य प्रस्ताव को के एम मुंशी के द्वारा, किसके द्वारा? के एम मुंशी के द्वारा संविधान की जन्म कुंजी या कुंडली कहा गया। तो उद्देश्य प्रस्ताव को संविधान की जन्म कुंजी या कुंडली कहा था, वो कहा था आपके के एम मुंशी ने। और इसी उद्देश्य प्रस्ताव को वर्तमान में अपन प्रस्तावना के रूप में जानते हैं। और प्रस्तावना कह दो या उद्देशिका कह दो, एक ही बात है। तो वर्तमान में इसी उद्देश्य प्रस्ताव को प्रस्तावना या उद्देशिका के नाम से भी जाना जाता है। अब यही उद्देश्य प्रस्ताव जो वर्तमान में प्रस्तावना के नाम से जाना जाता है, तो आपको भी पता है कि अपन वर्तमान में वर्तमान में प्रस्तावना से ही भारत के संविधान की शुरुआत मानी जाती है, है ना। तो सबसे पहले प्रस्तावना बनी, तो बनी कब थी? तेरह दिसंबर की उद्देश्य प्रस्ताव जो पेश किया था उसी को वर्तमान की अपन संविधान की प्रस्तावना कहते हैं। अब इस उद्देश्य प्रस्ताव के माध्यम से किया क्या गया? इस उद्देश्य प्रस्ताव के माध्यम से पंडित जवाहरलाल नेहरू ने देशवासियों को यह बताने की कोशिश की कि भारत का संविधान लागू होने के बाद हमारा भारत एक कैसा राष्ट्र होगा। सात घंटे का बहुत लंबा भाषण देते हुए पंडित जवाहरलाल नेहरू ने क्या कहा कि भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य होगा। संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य होगा। यह किसने कहा था? इस उद्देश्य प्रस्ताव के माध्यम से पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा यह बोला गया कि हमारा भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य होगा। यानी कि भारत का संविधान लागू होने के बाद भारत एक संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न लोकतंत्रात्मक गणराज्य होगा। ऐसा पंडित जवाहरलाल नेहरू ने इस उद्देश्य प्रस्ताव के माध्यम से बताया। अब देखिएगा, तीन शब्द मैंने आपके बोर्ड पर लिखे, जिसमें नंबर एक बात बताई मैंने, संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। मतलब क्या हुआ? इस अभी अपन प्रस्तावना पढ़ेंगे आगे, जिसमें इन शब्दों का वापस अर्थ जानने की कोशिश करेंगे। लेकिन अभी मैं आपसे पूछ लूं कि संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का मतलब क्या हुआ? संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न शब्द का अर्थ यह है कि संविधान है वो संपूर्ण शक्ति किसको देता है? जनता को। अर्थात प्रस्तावना के माध्यम से शक्ति का स्रोत तो जनता होगी, लेकिन संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न का अर्थ क्या होता है कि भारत अंदर और बाहरी पूर्ण दोनों ही तरीके से क्या होगा? स्वतंत्र होगा, संप्रभु होगा। भारत के ऊपर बाहरी किसी विदेशी शक्ति का नियंत्रण नहीं होगा। यह संपूर्ण प्रभुत्व संपन्न। लोकतंत्रात्मक, लोकतंत्रात्मक का अर्थ क्या हुआ?
आपने देखा होगा अब्राहम लिंकन ने लोकतंत्र की क्या परिभाषा दी थी? जनता का, जनता के लिए और जनता के द्वारा किया जाने वाला शासन ही लोकतंत्रात्मक कहलाता है। और तीसरा शब्द मैं लिख रहा हूं, भारत एक गणराज्य भी होगा, यह पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा। और गणराज्य का अर्थ पूछ ले कि गणराज्य का मतलब क्या होता है मित्रों, एक शब्द आता है गणतंत्रात्मक और एक होता है गणराज्य। ज्यादा हड़बड़ाने की आवश्यकता नहीं है, लगभग सिमिलर शब्द है ये। और आपको 1st Grade 2011 के फर्स्ट पेपर में एक प्रश्न पूछा गया, और प्रश्न क्या पूछा गया कि भारत एक गणतंत्रात्मक देश है, क्यों? भारत एक गणतंत्रात्मक राष्ट्र है क्यों, इसका रीजन क्या है? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू कह रहा है कि भारत एक गणराज्य होगा संविधान के लागू होने के बाद, है ना। तो गणतंत्रात्मक का अर्थ पूछा उसने 1st Grade के फर्स्ट पेपर में। तो आपसे पूछ ले गणराज्य का मतलब क्या होता है, तो गणराज्य का मतलब भारत का सर्वोच्च संवैधानिक पद होता है राष्ट्रपति, है ना, वो निर्वाचित होगा, मनोनीत नहीं होगा, नॉमिनेट नहीं होगा, इलेक्टेड होगा, निर्वाचित होगा। क्यों? क्योंकि भारत एक ऐसा राष्ट्र है, गणराज्य। ये बातें कही थी पंडित जवाहरलाल नेहरू ने, कौन से प्रस्ताव के माध्यम से मित्रों? उद्देश्य प्रस्ताव के माध्यम से। और ये उद्देश्य प्रस्ताव रखा गया था 13 दिसंबर 1946 को और पारित हुआ था 22 जनवरी 1947 को। और इसी उद्देश्य प्रस्ताव में पंडित जवाहरलाल नेहरू का भारत एक संघ होगा जो राज्यों से मिलकर निर्मित होगा, है ना, और संविधान में शक्ति का स्रोत जनता होगी। ऐसी बातें उद्देश्य प्रस्ताव के माध्यम से पंडित जवाहरलाल नेहरू ने बताने की कोशिश की थी। ये सारी बातें आप 13 दिसंबर वाली बैठक की ध्यान रखोगे। फिर देखिएगा, अब देखिएगा आपसे आगामी कुछ तथ्यात्मक सवाल और पूछ लिए जाते हैं। आपने 9 दिसंबर की बात की, 11 दिसंबर की बात की, 13 दिसंबर की बात की। अब कुछ बातें मैं आपसे पूछ लेता हूं जो बड़ी कंफ्यूजन भरी है, वो आपको सीधा सा कई बार क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि संविधान निर्माण के दौरान कुल कितने अधिवेशनों का आयोजन किया गया। नंबर दूसरी बात, संविधान निर्माण के दौरान कुल कितनी बैठकों का आयोजन किया गया था। संविधान निर्माण के दौरान कुल कितने वाचन हुए थे, संविधान के कुल कितने वाचन हुए थे, यह भी प्रश्न आपको कई बार पूछ लिया जाता है। और एक पूछा जाता है भारतीय संविधान का निर्माण करते समय संविधान पर टोटल कितने दिन बहस चली थी।
टोटल कितने अधिवेशनों का आयोजन हुआ था, टोटल बैठकें कितनी थी, कितनी बैठकों का आयोजन हुआ था, वाचन कितनी बार किया गया और बहस कितने दिन चली थी। मित्रों इस अधिवेशन की चर्चा मैं करूं तो यहां पर बड़ी कंफ्यूजन वाली बात मैंने क्यों क्यों कही, क्योंकि आपको पता है कि कुछ गाइडें अधिवेशनों की संख्या 12 बताती है तो कुछ गाइडें 11 बताती है। कोई महानुभाव पढ़ाने आता है वो अधिवेशनों की संख्या 11 बना के चलता है, कोई 12 बताता है। विद्यार्थी बड़ा कंफ्यूजन में कि रियल में है क्या। आपको प्रश्न ये पूछ ले कि संविधान निर्माण के दौरान कुल कितने अधिवेशन हुए, तो आपको मित्रों 11 अधिवेशन ही बताने हैं। आपको मैं अभी रीजन बताऊंगा, है ना, कि लोग जो 12वां अधिवेशन माना जाता है वो 12वां अधिवेशन है क्यों नहीं, क्या रीजन है कि अधिवेशन 12 नहीं माना गया 11। ये आपका कंफ्यूजन मैं अभी इसी वीडियो में दूर करने वाला हूं। आपको अधिवेशन पूछ ले तो 11 ही बताना है। फिर आपको प्रश्न पूछ ले कि संविधान निर्माण के दौरान कुल कितनी बैठकों का आयोजन किया गया। अब मैंने आपके बोर्ड पर दो बातें लिखी, एक सौ पैंसठ प्लस एक, है ना। ज्यादातर अपन जो गाइडें, किताबें, बुकें पढ़ते हैं, अगर कॉन्स्टिट्यूशन की ढंग से ढंग की किताब पढ़ें तो वो बैठकों का जिक्र एक सौ पैंसठ ही करती है। लेकिन मित्रों एनसीईआरटी बैठ के बताती है, वो बताती है एक सौ छियासठ। संविधान निर्माण के दौरान कुल कितनी बैठकों का आयोजन हुआ तो आपको एक सौ छियासठ बताना है, क्योंकि एनसीईआरटी में एक सौ छियासठ बैठकों का जिक्र किया गया। और फिर आपसे पूछ ले संविधान निर्माण के दौरान संविधान का कुल वाचन कितनी बार हुआ, 3 बार। और संविधान पर कुल कितने दिन बहस चली, तो एक सौ पैंसठ। तो कुछ तथ्यात्मक आंकड़े आपके सामने लिखे हुए हैं। अधिवेशन पूछ ले तो 11, बैठकों की संख्या पूछ ले तो 166, एक सौ छियासठ, वाचन कितनी बार हुआ 3 बार, और बहस कितने दिन चली एक सौ पैंसठ दिन संविधान निर्मित करते समय संविधान पर बहस चली थी। अब देखिएगा वाचन में भी एक बात और याद रख लेना मित्रों, वो ये है कि आपको पूछ ले वाचन कितने हुए वो तो बताओगे 3, लेकिन वाचन 3 कब कब हुए और किस किस ने किए, तो ध्यान रखिएगा प्रथम वाचन जो हुआ था वो 4 नवंबर 1948 से 9 नवंबर 1948 तक हुआ था। 4 नवंबर 1948 से 9 नवंबर 1948 तक हुआ था। और किया किसने था, करने वाला था प्रथम वाचन डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। प्रथम वाचन किसने किया था? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्णन। ठीक है। दूसरा वाचन, सेकंड वाचन कब हुआ? दूसरा वाचन आपके हुआ, वो हुआ आपके 15 नवंबर 1948 से। दूसरा वाचन बता रहा हूं मित्रों कब हुआ? 15 नवंबर 1948 से कब तक?
17 अक्टूबर, कब तक? 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनपचास तक, 1949 तक। और दूसरा वाचन करने वाला कौन था? बी एन राव। कौन था? बी एन राव। और तीसरा और अंतिम वाचन कब हुआ? तीसरा और अंतिम वाचन होता है मित्रों 14 नवंबर से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास तक। और करने वाला तीसरा वाचन था वो था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। कौन था? डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। तो संविधान निर्माण के दौरान संविधान का कुल वाचन हुआ था 3 बार। पहला वाचन आपके सामने लिखा हुआ है 4 नवंबर 1948 से 9 नवंबर 1948, किया किसने था? डॉक्टर सर्वपल्ली राधाकृष्ण ने। दूसरा वाचन 15 नवंबर 1948 से 17 अक्टूबर उन्नीस सौ उनपचास तक, करने वाला कौन था? बी एन राव। और तीसरा वाचन हुआ 14 नवंबर से 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास तक, और करने वाला था डॉक्टर भीमराव अंबेडकर। आपको प्रश्न पूछ ले कि संविधान के दौरान, संविधान निर्माण के दौरान सबसे लंबा वाचन कौन सा था? तो सबसे लंबा वाचन मित्रों कौन सा बताओगे? दूसरा। सबसे लंबा वाचन जो चला था वो कौन सा था? ये कुछ आपको तथ्यात्मक बातें याद रखनी है। अधिवेशन 11, बैठ के एक सौ छियासठ, वाचन 3, बहस एक सौ पैंसठ दिन। अब देखेगा संविधान निर्माण के दौरान ही अपन आगे बढ़े तो आगे बढ़ते हुए अपन ने अभी अभी ये पढ़ा कि संविधान निर्माण के दौरान कुल अधिवेशन जो आयोजित हुए थे वो हुए थे आपके 11। कितने हुए थे? 11। और सबसे महत्वपूर्ण अधिवेशन जो माना जाता है मित्रों वो 11वां ही माना जाता है। और इस 11वें अधिवेशन का आयोजन जो किया गया था वो किया गया था आपके 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। 11वें अधिवेशन का जो आयोजन किया गया वो किया गया मित्रों 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। संविधान निर्माण के दौरान 11वां अधिवेशन आयोजित होता है। और इस दिन के तीन शब्द आपको बहुत ज्यादा पूछे जाते हैं। वो क्या पूछे जाते हैं कि भारतीय संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित कब किया गया। तो आपको डेट पूछ ले कि भारतीय संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित कब किया गया, तो मित्रों ध्यान रखना एक डेट 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को भारतीय संविधान को अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित किया गया। अब देखिएगा, तीन शब्द मैंने लिखे हैं। प्रश्न पूछने का यही तरीका रहता है, अंगीकृत, अधिनियमित और आत्मार्पित कब किया, तो आपको बताना है 26 नवंबर 1950 को। लेकिन प्रश्न आपके मन में एक उठ रहा होगा कि अंगीकृत का मतलब क्या होता है, अधिनियमित का अर्थ क्या होता है और आत्मार्पित का अर्थ क्या होता है। देखिएगा मित्रों, एक शब्द लिखा हुआ है अंगीकृत, और अंगीकृत का मतलब होता है स्वीकार करना। अंगीकृत का अर्थ क्या होता है? स्वीकार करना। अब स्वीकार किसने किया? संविधान सभा ने खुद ने संविधान को क्या कर लिया था? स्वीकार कर लिया था। संविधान सभा ने खुद ने संविधान को क्या कर लिया? स्वीकार। कब किया? 26 नवंबर को। अधिनियमित का मतलब होता है लागू करना। अधिनियमित का मतलब क्या होता है? लागू करना। इसका मतलब संविधान इस दिन लागू भी हुआ, लेकिन आंशिक रूप से, अभी मैं चर्चा करूंगा। और आत्मार्पित का मतलब होता है समर्पित करना। अर्थात इसका अर्थ यह हुआ कि इसी दिन भारतीय जनता को संविधान क्या कर दिया था? समर्पित। मतलब संविधान सभा ने खुद ने स्वीकार कर लिया था, लागू हो गया था, और इसी दिन भारतीय संविधान को देश की जनता को क्या कर दिया था? समर्पित। ये सारे काम कब हुए थे? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को हुए थे। नंबर अगली बात मैं करूं तो इसी दिन, इसी दिन किस दिन? ग्यारह सॉरी ग्यारहवां अधिवेशन यानी कि 26 नवंबर को ही क्या होता है कि भारत का संविधान बनकर पूर्ण रूप से तैयार हो जाता है। इसी दिन भारत का संविधान बनकर पूर्ण रूप से क्या हो जाता है? तैयार हो जाता है। बनकर पूर्ण रूप से तैयार हो गया। इसका मतलब बनना कब शुरू हुआ पूछ ले तो 9 दिसंबर 1946 को, और बनकर कंप्लीट कब हो गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। फिर बात आपसे पूछ ले इस दिन और क्या हुआ था, तो इसी दिन भारतीय संविधान आंशिक रूप से क्या हो गया था मित्रों? लागू हो गया था। इसी दिन भारतीय संविधान आंशिक रूप से लागू हो गया। अब देखिएगा, आपके मन में एक सवाल उत्पन्न होना वाजिब है, और वो सवाल उत्पन्न क्या होगा, क्योंकि मैंने आपके सामने दो लाइनें लिखी है। पहली लाइन क्या लिखी कि इसी दिन भारत का संविधान बनकर पूर्ण रूप से तैयार हो गया, है ना। और एक लाइन आपके सामने लिखी, वो ये लिखी कि इसी दिन भारत का संविधान आंशिक रूप से लागू हुआ। तो आपके मन में प्रश्न क्या उत्पन्न हुआ कि आप ऊपर तो लिख रहे हो पूर्ण रूप से तैयार हो गया और लागू आंशिक रूप से किया, क्यों? अगर भारत का संविधान बन पूर्ण रूप से गया तो लागू आंशिक रूप से क्यों किया, क्या रीजन है? मित्रों रीजन है वो मैं बता देता हूं। वो ये है कि आपको पहले तो मैं सवाल पूछ लूं कि आंशिक रूप से लागू तो चलो आप कह रहे हो 26 नवंबर को हुआ, तो संविधान पूर्ण रूप से लागू कब हुआ? तो आपके सामने एक डेट आएगी 26 जनवरी, आएगी कि नहीं आएगी? 26 जनवरी 1950 को भारत का संविधान पूर्ण रूप से क्या होता है? लागू होता है, है ना। और आंशिक रूप से लागू कब कब होता है? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को।
तो आपसे पूछ ले कि बन पूर्ण रूप से गया तो आंशिक रूप से ही लागू क्यों हुआ? आपको यह सवाल पूछ ले तो उसका रीजन, उसका कारण यही बताना है कि इस 26 जनवरी डेट को याद रखने के चक्कर में ही पूर्ण रूप से लागू किया गया था 26 जनवरी को। लेकिन आपकी जिज्ञासा शांत नहीं हुई, आप आगे बढ़कर एक सवाल और पूछोगे कि ऐसा क्या था 26 जनवरी को जो याद रखना जरूरी था, है ना। 26 जनवरी को ऐसा क्या हो गया जो याद रखना जरूरी था? ध्यान रखिएगा मित्रों, 26 जनवरी बहुत महत्वपूर्ण तिथि है, इसीलिए। और महत्वपूर्ण क्यों है? क्योंकि आपको बता दूं कि 26 जनवरी 1930 को लाहौर में रावी नदी के तट पर पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा, किसके द्वारा? पंडित जवाहरलाल नेहरू के द्वारा स्वतंत्रता का पहला तिरंगा लहराया था। कब लहराया था? 26 जनवरी के दिन ही, है ना। 26 जनवरी 1930 को लाहौर में रावी नदी के तट पर पंडित जवाहरलाल नेहरू स्वतंत्रता का पहला तिरंगा लहराता है। और तिरंगा लहराने के साथ ही पंडित जवाहरलाल नेहरू यह घोषणा कर देता है कि आने वाले वर्ष के प्रत्येक 26 जनवरी को देश में स्वतंत्रता दिवस मनाया जाता है। हाँ, घोषणा स्वतंत्रता दिवस मनाने की हुई थी। किसने की थी? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। लेकिन अब अपन स्वतंत्र तो कब हो गए मित्रों? 15 अगस्त को। 15 अगस्त को स्वतंत्र हो गए तो अपन स्वतंत्रता दिवस तो कब मनाएंगे? 15 अगस्त को ही मनाएंगे, है ना। लेकिन अब 15 अगस्त को स्वतंत्र हुए, स्वतंत्रता दिवस 15 अगस्त को मना रहे। और अगर संविधान 26 नवंबर को पूर्ण रूप से लागू होता तो गणतंत्र दिवस कब मनाते? 26 नवंबर को मनाते। तो फिर पंडित नेहरू का 26 जनवरी को याद कैसे रखेंगे, है ना। 26 जनवरी को भी तो याद रखना जरूरी है, तो फिर 26 जनवरी को याद कैसे रखेंगे? तो पंडित जवाहरलाल नेहरू ने कहा कि अब बाकी कितने महीने रहे? केवल 2 महीने, है ना। 26 नवंबर आ गया, 26 जनवरी 2 महीने बाकी रहे, तो इतने दिन अगर बिना संविधान के रह लिए तो 2 महीने से आपके कुछ भी होना जाना नहीं है, इसलिए पूर्ण रूप से लागू करेंगे 26 जनवरी को, ताकि यह तिथि भी अपने को याद रह जाएगी। इसीलिए इस दिन भारत का संविधान कैसे लागू हुआ था मित्रों? आंशिक रूप से। बंद तो पूर्ण रूप से गया था, लेकिन लागू कैसे हुआ था? आंशिक रूप से हुआ था। नंबर अगली बात आप 26 नवंबर की और याद रखना 11वें अधिवेशन की, कि इसी दिन भारतीय संविधान पर दो सौ चौरासी सदस्यों के द्वारा क्या किए गए थे? हस्ताक्षर किए गए थे। दो सौ चौरासी सदस्यों ने हस्ताक्षर किया था 26 नवंबर उन्नीस सौ उनपचास को। और आपको पूछ ले कि प्रथम हस्ताक्षरकर्ता कौन था, तो ध्यान रखना मित्रों, प्रथम हस्ताक्षरकर्ता था पंडित जवाहरलाल नेहरू।
है ना, पंडित जवाहरलाल नेहरू। और आपको पूछ ले कि राजस्थान की तरफ से प्रथम कौन था, तो राजस्थान की तरफ से प्रथम हस्ताक्षर करता था बलवंत राय मेहता। राजस्थान की तरफ से पूछे तो प्रथम हस्ताक्षर करता बलवंत राय मेहता बताना है। और सीधा सा सवाल आपसे पूछ ले प्रथम हस्ताक्षर करता कौन, तो पंडित जवाहरलाल नेहरू बताना। ये सारे काम हुए थे कब? 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास, अर्थात संविधान निर्माण के दौरान ग्यारहवें अधिवेशन के दौरान। अब देखिएगा, मैंने आपको कुछ समय पहले एक बात बोली, मैंने कहा आपको प्रश्न पूछ ले कि संविधान निर्माण के दौरान कुल कितने अधिवेशन हुए, तो मित्रों याद रखना ग्यारह राइट करना है। मैंने कहा बारहवां अधिवेशन नहीं मानना है, उसका पहला रीजन यहां बता देता हूं, दूसरा थोड़ी देर बाद में अभी बता ही रहा हूं। पहला रीजन ये बारहवां अधिवेशन क्यों नहीं माना जाता है, तो मेरे को बताइएगा कि संविधान निर्माण के दौरान अधिवेशनों का आयोजन क्यों किया जाता था। आपसे प्रश्न को यह पूछ ले कि संविधान निर्माण के दौरान अधिवेशनों का आयोजन क्यों किया जाता था, तो आपके मन में एक सवाल उत्पन्न होगा, इसका आंसर क्या होगा? आंसर यही होगा, संविधान का निर्माण करने के लिए, है ना। और आप यहां पर लिख रहे हो ग्यारहवें अधिवेशन में कि इसी दिन भारत का संविधान बनकर पूर्ण रूप से तैयार हो रहा है। अधिवेशनों का आयोजन संविधान निर्माण के लिए होता था और संविधान का निर्माण तो कंप्लीट हो रहा है ग्यारहवें अधिवेशन, तो मेरे को बताओ बारहवें अधिवेशन की कहां आवश्यकता है? तो आपके मन में एक सवाल और उत्पन्न होना है, और वो क्या होगा कि दुनिया जो अपने को बारहवां अधिवेशन बताती है वो कोई ना कोई डेट तो है, बिल्कुल यस है। तो फिर उस दिन क्या हुआ था, उस दिन क्या हुआ था, अभी मैं बता रहा हूं उस दिन क्या हुआ था। लेकिन ये सारी बातें अभी कौन से अधिवेशन की याद रखोगे आप, ग्यारहवें। और एक बात अंतिम और कर लेता हूं, वो याद रखना ये कि अभी हाल ही में, हाल ही में क्या, लगभग दो हज़ार पंद्रह, दो हज़ार पंद्रह में भारत सरकार के द्वारा अंबेडकर की एक सौ पच्चीसवीं जयंती पर, सन दो हज़ार पंद्रह को भारत सरकार के द्वारा अंबेडकर की एक सौ पच्चीसवीं जयंती पर आने वाले वर्ष के प्रत्येक छब्बीस नवंबर को एक दिवस मनाने की घोषणा की है, जो मित्रों याद रखना है संविधान दिवस। कौन सा दिवस है? संविधान दिवस। तो अब अपन छब्बीस नवंबर को कौन सा दिवस मनाते हैं मित्रों? संविधान दिवस। लेकिन संविधान दिवस आपसे पूछ ले मनाना प्रारंभ कब से किया है? दो हज़ार पंद्रह से। और दो हज़ार पंद्रह को भारत सरकार के द्वारा अंबेडकर की एक सौ पच्चीसवीं जयंती पर यह घोषणा हुई थी। ये सारी बातें आप ध्यान रखोगे, वो ग्यारहवें अधिवेशन की याद रखोगे। नेक्स्ट संविधान निर्माण के दौरान अगली मैं बात करूं तो वो ये है कि संविधान निर्माण के दौरान अंतिम बैठक का जो आयोजन किया गया था वो डेट आपको एक मिलती है, वो है चौबीस जनवरी 1950 को संविधान सभा की अंतिम बैठक का आयोजन होता है। और इसी बैठक को मित्रों दुनिया बारहवां अधिवेशन मानती है, जो था नहीं। तो आप कहते हो फिर अधिवेशन नहीं था तो इस दिन क्या जरूरी थी बैठक करने, उसका भी एक रीजन बता रहा हूं, वो सुन लेना। मैंने कहा अधिवेशन ग्यारह ही थे, अब बारहवां अधिवेशन इसको मान के बारह बताते हैं दुनिया, लेकिन अपने को अधिवेशन ग्यारह ही करने, वो याद रखना ये कि मैं अंतिम बैठक बता रहा हूं। और अंतिम बैठक का आयोजन करने की आवश्यकता क्यों पड़ी, क्योंकि आपको उससे पहले मैं एक सवाल पूछ लूं कि भारतीय संविधान सभा का गठन क्यों किया गया था। अपन ने संविधान सभा का गठन पढ़ा पिछले वीडियोज में, है ना। तो मैं अब आपको सवाल यह पूछ लूं कि संविधान सभा के गठन का उद्देश्य क्या है, संविधान सभा का गठन क्यों किया गया था। मित्रों संविधान सभा का गठन करने का उद्देश्य आपको पता होगा, भारत के संविधान का निर्माण करने के लिए। भाई संविधान सभा क्यों बनी? संविधान का निर्माण करने के लिए बनी। और आपने अभी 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 ये बात पढ़ी, क्या पढ़ी? कि भारत का संविधान बनकर पूर्ण रूप से तैयार हो गया। कब हो गया? 26 नवंबर उन्नीस सौ पचास को हो गया। अब मेरे को बताइएगा कि भारत का संविधान बनकर पूर्ण रूप से तैयार हो गया 26 नवंबर को, तो जिस उद्देश्य से संविधान सभा बनी थी उसका उद्देश्य 26 नवंबर को ही कंप्लीट हो गया। तो अब 26 नवंबर को ही कंप्लीट हो गया, तो अब 26 नवंबर को कंप्लीट हो गया, तो जिस उद्देश्य से संविधान सभा बनी उसका तो उद्देश्य ही कंप्लीट। तो 24 जनवरी 1950 को क्या किया, उस अपने संविधान सभा को, किसको? संविधान सभा को क्या कर दिया गया मित्रों? भंग कर दिया गया। संविधान सभा को क्या कर दिया गया? भंग कर दिया गया। तो आपसे पूछ ले कि भारत की संविधान सभा भंग कब होती है? 24 जनवरी 1950। लेकिन इस दिन एक और काम हुआ, वो सुन लीजिएगा। वो ये हुआ कि संविधान सभा को तो संविधान सभा के रूप में इन्होंने क्या कर दिया? भंग कर दिया। संविधान सभा को तो संविधान सभा के रूप में क्या कर दिया मित्रों? भंग कर दिया। लेकिन इन्होंने उसी संविधान सभा को किसका दर्जा दे दिया? अंतरिम संसद का दर्जा दे दिया। किसका दर्जा दे दिया मित्रों? अंतरिम संसद का दर्जा दे दिया। कहा कि अब हमारे ये जो संविधान सभा के सदस्य हैं, जितने भी संविधान सभा में लोग थे, वो अब संविधान सभा के रूप में काम नहीं करेंगे, अब वो किसके रूप में काम करेंगे? संसद के रूप में, है ना। और ये संसद के रूप में कब तक काम करेंगे? जब तक निर्वाचित संसद का गठन नहीं हो जाता है। मित्रों एक सवाल पूछ लेता हूं, कई बार प्रश्न बहुत शानदार है, कई बार विद्यार्थियों के मैसेज भी आते रहते हैं इस प्रश्न पर। वो क्या है? वो ये है कि आपको मैं एक सवाल पूछूं, उसके बाद वो मैसेज वाला सवाल मैं थोड़ी देर बाद में बता रहा हूं। पहले ये सुन लीजिएगा कि प्रश्न आपको ये पूछ ले कि संसद का गठन किन किन से मिलकर होता है। मैंने यहां पर संसद, वैसे मैं संसद अपना अलग टॉपिक है, पूरा पढ़ेंगे अपन, बहुत अच्छे से विस्तार से पढ़ेंगे, है ना। लेकिन अभी संसद लिखा तो मेरे को उस बात को समझाने के लिए आपको यह सवाल पूछना पड़ रहा है कि संसद का गठन किन किन से मिलकर होता है। मित्रों सभी को पता है कि संसद का गठन किन किन से मिलकर होता है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर क्या बनती है, संसद बनती है। Patwar मेंस का सवाल है पिछले का, संसद के गठन में कौन भागीदार नहीं है, चार ऑप्शन डाल दिए, इन तीन के अलावा जो भी भागीदार नहीं है वो नहीं है, है ना। लेकिन अभी आपने देखा कि संसद का गठन किन किन से मिलकर होता है, लोकसभा, राज्यसभा और राष्ट्रपति से मिलकर होता है, इनसे मिलकर संसद बनती है। अब मैं नॉर्मली आपको सवाल पूछूं कि लोकसभा का गठन कब हुआ, तो आपके मन में एक आंसर होता है 1952, 1952। राज्यसभा कब आई, उन्नीस सौ बानवे, है ना। लेकिन मैं आपसे सवाल ये पूछ लूं कि अपने भारत के संविधान में पहला संशोधन, फर्स्ट अमेंडमेंट कब हुआ था? पहला संशोधन हुआ था वो हुआ था मित्रों उन्नीस सौ इक्यावन, है ना। उन्नीस सौ इक्यावन में भारत के संविधान में पहला संशोधन हो गया था। और मैंने कहा संसद का गठन लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति और लोकसभा आई उन्नीस सौ बावन में, राज्यसभा आई उन्नीस सौ बावन में। तो आपके मन में एक सवाल उत्पन्न होना वाजिब है, और वो क्या है कि फिर यह संशोधन किसने किया? तो ध्यान रखिएगा, यहीं से मैं ये आपको बताने की कोशिश कर रहा हूं, तो वो सुनना कि वो जो संविधान सभा जिसने किसके रूप में काम करना शुरू कर दिया, संसद के रूप में, और क्या बोला कि जब तक निर्वाचित संसद का गठन नहीं हो जाता है तब तक यही संसद, अंतरिम संसद, संसद के रूप में काम करेगी। तो संविधान सभा वाली जो संसद थी उसने संविधान में संशोधन किया था पहला। और आप, मैंने कहा सवाल क्या पूछा जाता है विद्यार्थियों के द्वारा कि अंतरिम संसद के द्वारा कितने संशोधन किए गए थे, एक, और वो हुआ था पहला संशोधन जिसने काम शुरू कर दिया था अंतरिम संसद के रूप में। तो पहली बात 24 जनवरी की याद ये रखना कि इस दिन संविधान सभा को संविधान सभा के रूप में क्या कर दिया गया, भंग, और किसका दर्जा दे दिया गया था मित्रों, संसद का। नंबर दूसरी बात, इस दिन और क्या हुआ वो सुन लीजिएगा। अब संविधान सभा का अध्यक्ष कौन था, तो अभी मैंने बताया डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद, सबको पता है। और संविधान सभा क्या हो चुकी है, भंग हो चुकी है। तो अब इन्होंने कहा डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद का क्या करें, तो इसी दिन दूसरा काम क्या हुआ कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का क्या बना दिया गया, राष्ट्रपति। नॉर्मली सवाल कई बार पूछ लिया जाता है मित्रों, और वो क्या पूछा जाता है कि डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का राष्ट्रपति कब बनाया गया। डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को भारत का राष्ट्रपति बनाया गया, वो बनाया गया मित्रों 24 जनवरी 1950 को भारत का राष्ट्रपति बना दिया जाता है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद को। और फिर 24 जनवरी का अगला और काम क्या हुआ, वो ये हुआ कि इसी दिन अपने संविधान सभा के द्वारा राष्ट्रगान और राष्ट्र गीत को अपनाया गया। कई बार मित्रों आपसे डेट पूछ ली जाती है कि संविधान सभा के द्वारा राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत को कब अपनाया गया, तो डेट बतानी है 24 जनवरी 1950। लेकिन इससे आगे बढ़कर भी कई बार अपने से क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। अब मैंने कहा सीधा से एक क्वेश्चन पूछे, वो तो आपको सबको पता है कि राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत को कब अपनाया, तो 24 जनवरी 1950 को। लेकिन प्रश्न इससे आगे बढ़कर और क्या पूछ लिया जाता है कि राष्ट्रगान पहली बार गाया कब गया, राष्ट्रगीत पहली बार गाया कब गया। मित्रों राष्ट्रगान जो पहली बार गाया गया वो गाया गया था सन 1911 में कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में, है ना। और राष्ट्रगीत पहली बार कब गाया गया, सन 1896 में कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में। ध्यान रखिएगा, सन 1911 के कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में पहली बार राष्ट्रगान गाया गया और राष्ट्रगीत गाया गया 1896 के कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में। इस 1911 के कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन की जो अधिवेशन आयोजित हुआ था उसमें राष्ट्रगान गाया गया था और राष्ट्रगीत गाया गया था 1896 में। ये सारी बातें आप कब की ध्यान रखोगे, 24 जनवरी 1950। अब देखिएगा एक सवाल मैं जो आपको बता देता हूं, कई बार आपसे पूछा जा चुका है, कई बार और नए नए सवाल पूछने का वो तरीका ढूंढता रहता है। राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत के बारे में तो आपको पता चल चुका है, क्या कब चल चुका है कि राष्ट्रगान और राष्ट्रगीत कब अपनाए, तो आप डेट बता दोगे 24 जनवरी 1950 को। राष्ट्रगीत पहली बार कब गाया गया, 1896 में कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में, है ना। और राष्ट्रगान कब गाया गया, 1911 के कांग्रेस के कोलकाता अधिवेशन में। लेकिन एक सवाल आपसे पूछा जाता है, वो ज्यादातर पूछा जाता है राष्ट्रीय ध्वज का। तो कुछ बातें मैं यहां पर आपको राष्ट्रीय ध्वज की भी बता देता हूं। वो यह है कि पहला प्रश्न तो आपसे यह पूछ लिया जाए कि राष्ट्रीय ध्वज को संविधान सभा के द्वारा कब अपनाया गया। डेट पूछ ले तो बता देना 22 जुलाई 1947 को संविधान सभा के द्वारा राष्ट्रीय ध्वज को अपनाया गया। राष्ट्रीय ध्वज की लंबाई अनुपात चौड़ाई कितनी है, तीन अनुपात दो। राष्ट्रीय ध्वज की डिजाइन किसने तैयार की, तो मित्रों नाम बताना है वेंकैया पिंगले। राष्ट्रीय ध्वज की डिजाइन किसने तैयार की, तो वेंकैया पिंगले ने, है ना। और राष्ट्रीय ध्वज का निर्माण किसने किया मित्रों, तो वो बात आपको बतानी है, वो ये है मैडम भीकाजी कामा ने। राष्ट्रीय ध्वज का निर्माण किया गया, वो किया गया मैडम भीकाजी कामा के द्वारा। तो ध्यान रखना ये सारी बातें राष्ट्रीय ध्वज की। अपनाया कब गया, 22 जुलाई 1947 को।
लंबाई अनुपात चौड़ाई कितनी? तीन अनुपात दो। राष्ट्रीय ध्वज की डिजाइन किसने तैयार की? वेंकैया पिंगले ने। राष्ट्रीय ध्वज का निर्माण किसने किया? मैडम बीकाजी कामा के द्वारा। ये सारी बातें राष्ट्रीय ध्वज, तीन बातें आपको पता चल चुकी है, राष्ट्रगान, राष्ट्रगीत और राष्ट्रीय ध्वज की। और अब मैं संविधान निर्माण के दौरान कुछ बातें आपको और बता देता हूं, वो ये है कि आपको सवाल ये पूछ लिया जाए कि भारत के संविधान निर्माण के दौरान लगा समय, संविधान निर्माण के दौरान लगा समय पूछ ले तो आपको सबको याद है दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन, दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन। डेट पूछ ले कब से कब तक? नौ दिसंबर उन्नीस सौ छियालीस से कब तक? अभी अभी एक डेट लिखी थी मैंने आपके सामने, छब्बीस नवंबर उन्नीस सौ उनपचास तक, दो वर्ष ग्यारह माह और अठारह दिन। फिर आपसे एक सवाल पूछ लिया जाए कि संविधान मूलतः हस्तलिखित किसके द्वारा है? अभी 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 आपके जस्ट पिछला राजस्थान में एक पेपर हुआ था महिला सुपरवाइजर का, और महिला सुपरवाइजर के पेपर में यही सवाल पूछा, संविधान मूलतः हस्तलिखित किसके द्वारा है? तो आपको एक नाम याद रखना है, प्रेम बिहारी नारायण राय जादा के द्वारा। प्रेम बिहारी नारायण राय जादा के द्वारा संविधान मूलतः हस्तलिखित है। संविधान मूलतः अंग्रेजी भाषा में लिखा गया था, इसका हिंदी अनुवाद किसने किया? तो आपको नाम बताना है, हिंदी अनुवाद किसने किया? घनश्याम सिंह गुप्ता के द्वारा। किसके द्वारा? घनश्याम सिंह गुप्ता और एक नाम सुंदरलाल। घनश्याम सिंह गुप्ता और सुंदर लाल के द्वारा क्या किया गया? पंडित सुंदर लाल था इसका नाम, वो इनके द्वारा इसका हिंदी अनुवाद किया गया, क्योंकि मूलतः हस्तलिखित वो था आपके प्रेम बिहारी नारायण रायजादा के द्वारा और मूलतः अंग्रेजी भाषा में लिखा गया था। और अंतिम बात संविधान निर्माण की यह है कि संविधान पूर्ण रूप से लागू कब हुआ? तो अभी अभी मैंने कुछ समय पहले एक डेट का जिक्र आपके सामने किया था कि 26 जनवरी 1950 को संविधान पूर्ण रूप से क्या कर दिया जाता है? लागू कर दिया जाता है। संविधान पूर्ण रूप से लागू हो जाता है 26 जनवरी 1950 को, और 26 जनवरी 1950 को ही भारत एक गणतंत्रात्मक राष्ट्र बन जाता है। और मित्रों, अभी मैंने आपके सामने चर्चा की कि आपको प्रश्न पूछा जा चुका है कि भारत एक गणतंत्रात्मक राष्ट्र क्यों है, तो इसका रीजन मैं आपके सामने रख चुका हूं। तो ये सारी बातें आप संविधान निर्माण की बातें याद रखोगे। तो दो टॉपिक अपने कंप्लीट हो गए।
पहली बात अपन ने पढ़ी भारत में संविधान सभा का गठन कैसे हुआ, और दूसरी बात आपने पढ़ी उस संविधान सभा ने भारत के संविधान का निर्माण कैसे किया। तो संविधान सभा का गठन और संविधान का निर्माण अपन सारी की सारी चर्चा आपके सामने कर चुके हैं। यहां तक कि मेरे को आशा और विश्वास है कि मेरे द्वारा बताई गई बातें आपको अच्छे से समझ में आ रही होगी। मित्रों धन्यवाद, आगे बात करेंगे अपन अगले वीडियो में।
सब्सक्राइब करें हमारा Apex Classes Edutech YouTube channel, साथ ही बेल आइकन को क्लिक करना बिल्कुल ना भूलें ताकि आगे आने वाले सभी यूट्यूब वीडियोस की अपडेटेड नोटिफिकेशंस सबसे पहले आपको मिले। Apex Classes Edutech, subscribe now.